तो गाइस आज जो मैं आपकी साथ रेमेडी शेयर करने जाहरी हूँ ना इसे मैं रेमेडी नहीं बोलूँगे मैं इसे बोलूँगी मैजिक आज जो मैं आपकी साथ मैजिक शेयर करने जाहरी हूँ ना यह आपकी स्कीन को ब्राइट एंड ग्लूइंग बनाएगा साथ ही और तो और यह आपकी इसकिन से ब्लैक हैट्स और वाइट्स की प्रॉब्लम को भी दूर करेगा एकने और पिंपल्स की प्रॉब्लम भी रहती है तो उस चीज को भी जड़ से खदम करेगा और सबसे अच्छी बात क्या है ना कि यह जो मैं चीज यूज करने चाहरी हो ना वह होग की आके केम है आपको उठा के लाना है बस दो चीज की जरूरत है क्या है झाल से रहल जांद कर लो उसके बाद कर जैसे हाफ कर लो और जैसे आप अपनी दुस्मनों को कुटना चाहते हो ना बस वैसे ही फोक से इसे कमघंड लगा दो और फिर इसमें आपको डालना है थोड़ा सा हल्डी ठीक है उसके बाद आगजन आपको फोक से हैं इसमें आपको वापत से cut cut करना है इसे क्या होगा कि टमाटर का जो रस है और यह हल्दी है आपस में मेक्स हो जाएगा उसके बाद इसे आपको अपने face पे धीरे धीरे मसाज करना है टमाटर और हल्दी का combination है ना इसकीन के लिए प्राकृतिक ब्लीच का काम करता है यह आपके इसकीन के जो बालो को है ना वो ब्लीच कर देगा साथ ही आपकी इसकीन की रंगत को साफ करेगा और इतना ही नहीं इसकीन की टैनिंग, पिगमेंटेशन और डलने से भी आपको छुटकारा देगा इसे आप रोज यूज कर सकते हूँ टमाटर और हल्दी में ना एंटी इंफ ही करता है अगर आप टमाटर और इस हल्दी का जो पैक है जो अप लगार हो ना इसे कुछ इस तरीके से यूज करोगे ना तो यह आपकी डेड़ स्कीन को भी दूर करेगा अगर आप इसे रोज यूज करोगे ना तो आप खोद इसका जादू देख पाऊगे यह किसी मेड लाइन जूरियों को भी कम करेगा दस मिनट के लिए ऐसे ही फेस पे छोड़ देना मसाज करने के बाद और अपने चेहरे को वाश कर लेना नॉर्मल वाटर से इस पैक को आपना साम के वक्त यूज करना क्योंकि आप नॉर्मल वाटर से धोगे तो हल्दी का दाग रह जाए होगा पसंद आया है तो प्लीज डॉन फोगेट तो लाइक सब्सक्राइब और से तो मिलते हूं अगली वीडियो में सो तिल देन बाब बाब